पच्पन से मैंने उसे बड़े लाड़ प्यार से पाला था वो मेरा छोटा भाई था मैंने हमेशा दूसरों का भला ही किया लेकिन कोई यू मुझसे मेरी जिन्दगी चीन लेगा ये मैंने कभी नहीं सोचा था ना जाने मेरे चोटे भाई के साथ क्या हुआ है दिल चोटा मत करो रगु भाई आखिर किसमत का लिखा कौन ताल सकता है शायद तुमारे भग में चोटे भाई का साथ इतना ही लिखा था रगु बहुत ज्यादा हताश और निरास था तरसल रगू अपने चोटे भाई केशव के साथ रहता था रगू एक मेहनती मजदूर था जो मेहनत मजदूरी करके अपना घर चलाता था बच्पन में माता पिता की मृत्यू के बाद केशव की सारी जिम्मेदारी रगू के उपर थी रगु अपने चोटे भाई को पढ़ा लिखा कर उसे शेर बेजना चाता था वो दिन रगु के लिए बहुत ही खुशी का दिन था क्योंकि उसका चोटा भाई केशव दस्वी की परिक्षा में सबसे ज़दा अंकों से पास जो हुआ था और फिर अगले दिन रगु अपने भाई केशव को लेकर अपने एक पुराने दोस्त खोपी के पास गया खोपी भाई ये लो मो मिठा करो अरे क्या बात है रगु भाई बड़े खुश नजर आ रहे हो और ये मिठाई किस खुशी में बाट रहे हो खुशी की तो बात है गोपी मेरा भाई केशव अपने स्कूल में सबसे अच्छे नमबरों से पास हुआ है मेरा सपना है कि मैं अपने भाई को पढ़ने के लिए शहर बेजू टाकि वो पढ़ लिखकर अपने भाई का नाम रोशन करे देखना मेरा भाई बहुत बड़ा नम करेगा और जल्द हमारी ये गरीबे के दिन दूर हो जाएंगे रगु ये बोलकर वहां से चला गया लेकिन रगु की ये सारी बाते सुनकर गोपी मनीमन चलने लगा अच्छा तो ये रगु अपने भाई केशव को शहर बेच कर मोटा पैसा कमाना चाता है ये अपने भाई की कमाई से अपना भविश्य बदलने की सोच रहा है अगर ऐसा हुआ तो मैं रह जाओंगा वैसा का वैसा एक गरीब मजदूर नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं होने दूँगा मैं इसके छोटे भाई का किसा ही कतम कर देता हूँ अगले दिन रगु अपने भाई केशव को पढ़ने के लिए शहर बेच देता है रास्ते में जैसे ही वो थोड़ा आगे आया तभी उसकी गोड़ा गाड़ी अचानक से पत्रों के बीस वच जाती है उन पत्रों को रास्ते में बिचाने वाला और कोई नहीं बलकी गोपी ही था गोड़ा ये देखकर गाड़ी के पास पड़े पत्रों को हटाने में लग जाता है और उधर गोपी चुपके से आकर केशव को उठाकर वहां से तेजी से बाग निकला और एक उची पहाड़ी पर लाकर उसने रगु के छोटे भाई केशव को पहाड़ी से नीचे फेक दिया अब रगु सारा जीवन अपने भाई को ढूंटा रहेगा अब मैं चल्दी से यहां से निकल जाता हूँ उधर गोड़े ने केशव को हर जगे तलाश किया लेकिन उसे केशव कहीं नहीं मिला पेचारा गोड़ा परेशान होकर रगो के पास लोटाया अरे गोड़ा तुम तो मेरे भाई केशव को शहर चोड़ने गए थे तुम इतनी चल्दी कैसे वापस लोटाये रगु मुझे माफ कर दो तुमारा भाई वहां से चला गया गोड़ा तुम ये क्या कह रहे हो मेरी कुछ समझ नहीं आ रहा साफ साफ कहो क्या बात है तब गोड़ा रगो को सारी बात बताता है ये तुम क्या कह रहे हो गोड़ा आखिर केशव कहां जा सकता है तुमने केशव को कहां चोड़ा था मुझे उस जगए पर ले चलो तब वो दोना उस जगए पर पहुँच जाते हैं लेकिन वहां रगो को अपना छोटा भाई केशव कहीं नहीं दिखता रगो मैंने आकरी बार केशव को यहीं ठोड़ा था लेकिन मेरा भाई यहां से कहां चला गया आखिर वो कहां जा सकता है रगो हताश और निराश होकर अपनी गुफा पर लोटाता है तब ही कुछ देर में गोपी वहां पहुँचता है अरे रगो क्या बात है तुम बहुत परिशान लग रहे हो तब रगो गोपी को सब बताता है रगो यह तो बहुत दुख की बात है और इस तरह गोपी रगो के भाई को मार कर उसे ही दिलासत दे रहा था रगो को सबर नहीं हो रहा था लेकिन जैसे तैसे रगो ने समय के साथ इस दुख की गड़ी में खुद से समझो तक कर लिया अब ऐसे ही कई साल बीट गए बीते सालों बाद मांसोन शुरू हो गया और जंगल में मुसलाधार बारिश होने लगी और इस भारी बारिश में रगो के लिए काम कर पाना मुश्किल हो गया यूँ जैसे तैसे रुकी सुकी खाकर रगो अपना गुजारा कर रहा था उस तेज मुसलाधार बारिश में ए अपने घर में रख लो अरे नहीं नहीं पहले ही मेरे घर में अपने परिवार के लिए जगे कम पड़ रही है यहाँ तुमारे लिए कोई जगे नहीं है चलि जाओ यहाँ से मेरा बच्चा बारिश में भीकर बहुत बीमार हो गया है मुझे अपने घर में ठहरने के लिए थोड़ी सी जगा दे दो भाई अरे हाँ गाय चल्दी से अंदर आ जाओ रगू गाय के बच्चे को देखता है और उसके बच्चे के इलाज के लिए जड़ी बूटियों का इंतिजाम करता है गाय अब तुम बिल्कुल परिशान मत हो तुमारा बच्चा जल ठीक हो जाएगा शुक्रिया शेर भाई इस मुसीबत की घड़ी में तुमने अपने घर में मुझे जगा दे कर मेरी बच्चे की जान बचाई कोई बात नहीं गाय मुसीबत में हमें सब की मदद करने चाहिए शेर भाई क्या तुम यहां अकेले रहते हो तुमारा परिवार कहां है क्या बताऊं गाय बेहन मेरा परिवार तो मेरा चोटा भाई था जो आज से 15 साल पहले मुझे से बिचड गया शेर भाई तुमारे भाई के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ था तब रगु गाय को सारी बात बताता है कैसे उसका चोटा भाई केशव उससे बिचड गया शेर भाई फिर तो तुम खुशियां मनाओ क्योंकि मेरे घर में जो सफे शेर है वो हो नहो तुमारा ही छोटा भाई है मैं एक दिन जब मैं एक दिन जब अपने बच्चे के लिए भोजन लेकर आ रही थी तब मैंने पहाड़ी से इसे नीचे गिरते हुई देखा उसके पूरे सरी इसे खून बह रहा था जब मैंने उपर की ओर देखा तो वहां बिल्कुल तुमारी कदकाटी का एक शेर खड़ा था मैं तुमारे भाई को अपने साथ ले गई और उसका अच्छे से लाज किया और अपने बच्चे के साथ उसे भी पाला काये इसका मतलब मेरा बाई जिन्दा है कहाँ है मेरा बाई मुझे अपने बाई से अभी मिलना है तब गायक केशव को रगू के पास ले आती है रगू अपने छोटे भाई केशव से मिलकर बहुत खुश होता है मेरे भाई तुम आ गए तुम जिन्दा हो मैंने बरसों तुमारा इंतिजार किया आज भगवान ने हमें फिर से मिला दिया गाय बहन मैं तुमारा जितना शुक्रिया करू उतना कम है तुमने मुझे मेरी जीने की उम्मीद लोटा दी तभी इतने में गोपी वहाँ आता है गाय गोपी को देखकर उसे पैचान लेती है रगू ये तो वही शेर है जिसने तुमारे भाई को उस दिन पहाड़ी से नीचे फैक दिया था क्या इसका मतलब ये सब गोपी ने किया था और रगू भाई क्या चल रहा है क्या तुम अभी तक अपने भाई के गम में डूबे हो धोके बाज गोपी मुझे सब पता चल चुका है तुने मेरे भाई को मारने की कोशिश की और इतने सालों तक तुमुझे जूटा दिलाशा देता रहा लेकिन धोके बाज पापी तेरे लिए एक बुरी बर है ये जो तुम अपने सामने सफे से देख रहा है ये मेरा वही चोटा भाई केशव है मेरा भाई जिन्दा है गोपी ने जब केशव को देखा तो वो हक्का बक्का रह गया उसे अपनी आखों पर विश्वास नहीं हुआ और इतने में रगु गोपी पर जोरदार हमला करता है और उसे वही जान से मार देता है और इस तरह आज बरसों बाद रगु और केशव तोनों भाई फिर से मिल जाते हैं तो ये कहानी आपको कैसी लगी अगर कहानी पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही मज़दार कहानिया देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें